Okay, so application layer की इस नेक्स्ट video में let's talk about the remote logging, है ना। तो Remote logging जो है एक बेसिकली प्रोसेस होता है कि let's say आपके पास डिवाइसेस हैं आपके पास, है ना। लेट्स जैसे अगर हम नॉर्मली बोलें कि एक ये कंप्यूटर है और दूसरा ये कंप्यूटर है, तो या तो ये नेटवर्क से जुड़े रह सकते हैं या ये इंटरनेट से जुड़े रह सकते हैं। मान लो कि हो सकता है कि एक स्विच है, नॉर्मली लोकल एरिया नेटवर्क है, एक इंटरफेस पे आपका ये पीसी जुड़ा है, एक पे ये जुड़ा है। ऐसे और भी बहुत सारे पीसीज और डिवाइसेस हो सकते हैं, सर्वर्स भी हो सकते हैं। तो जनरली सर्वर्स के लिए हम Remote logging यूज करते हैं। इनिशियल जो कॉन्सेप्ट था वो काइंड uh, ऑफ आप बोल सकते हो कि सर्वर के लिए था। चलो मैं बताता हूँ कैसे था। तो पीसी वन पे अब जैसे ही आप हो तो सर्वर वन आपका यहाँ पे है। तो मान लो पीसी वन की आईपी टेन डॉट वन है, सर्वर वन की टेन डॉट टेन है। आप पीसी वन पे होते हुए सर्वर का एक्सेस ले सकते हो, सर्वर कॉन्फ़िगर कर सकते हो। मान लो सर्वर आपका डेटा सेंटर में रखा है, कहीं पे दूर रखा है एंड आपको उसको एक्सेस करके कॉन्फ़िगर करना है, है ना। तो फर्स्ट टाइम जो तुम्हारा सब कुछ होता है वो तो एक बार इनिशियल कॉन्फ़िगरेशंस तो तुम्हें करनी पड़ेंगी, सर्वर पे आईपी और ऑपरेटिंग सिस्टम वो सब डाल के। उसके बाद आप फिर बार बार आपको ना उस सेपरेट लोकेशन पे जाने की जरूरत नहीं पड़ती। मान लो जो आपका एक वर्किंग एरिया आप वहीं पे बैठे रहो और वहीं से फिर क्या होगा, जो Remote logging प्रोटोकॉल्स हैं उनका यूज करके आप उन रिमोट डिवाइसेस, रिमोट होता है आपका जो दूर के डिवाइसेस हैं, लोकल जो आपका ये खुद का डिवाइस है, राइट। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा और दूसरे एंगल से समझूं, let's say अगर मैं बोलूं कि अब ये पीसी वन है और पीसी टू है, तो पीसी वन पीसी टू का भी अगर मान लो एक ही रूम में आप बैठे हो, या मान लो एक ये रूम एक दूसरा रूम है और दूसरा दूसरा पीसी है, एक इधर पीसी है, तो पीसी वन से आप पीसी टू को भी एक्सेस कर सकते हो। उसको रिमोट कनेक्शन बोलते हैं आप एक तरह से, क्योंकि वो दूर है, मतलब कितना ही दूर हो चाहे आपका। इसकी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं। आप टीम व्यूअर अगर आपने नाम सुना हो, आप काम करते हो तो आपको पता है वो भी क्या है, एक Remote logging प्रोसेस ही है, है ना। रिमोट डेस्कटॉप आपने विंडोज में सुना हो, रिमोट व्यूअर आपने सुना हो, ऐसे बहुत सारी एप्लीकेशंस होती हैं। तो अर्लियर आइडिया क्या था देखो इसका Remote logging का, जहां से फिर ये तो बाकी बाद में एप्लीकेशंस बनी है कि तुम्हारा नेटवर्क और इंटरनेट ये सब आने के बाद कि चलो अब इसको और अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे टीम व्यूअर है तो वो इंटरनेट पे चलता है, है ना। So what was the basic idea? तो जैसे हमने पहले भी एक दो वीडियोस में बात कर रखी है कि पहले आपके पास एक मेन फ्रेम, मेन कंप्यूटर एक ही होता था और हम सारे कंप्यूटर्स ऐसे नहीं रख सकते थे कि भाई फुल फ्लैश जिसके अंदर हार्ड ड्राइव भी, सीपीयू भी, सब कुछ भी नहीं, क्योंकि बहुत महंगे होते थे ना पहले। तो टाइम शेयरिंग बेसिस पे इस डिवाइस को एक्सेस देते थे बाकी डिवाइसेस को रिमोटली कि भाई एक बार तुम काम कर लो, फिर तुम काम कर लो, तुम काम कर लो, ऐसे। तो इनके पास सिर्फ क्या होता था, कीबोर्ड माउस और एक डिस्प्ले यानी कि मॉनिटर, बस। तो ऐसे डिवाइसेस जिन पे फुल फ्लेज्ड कंप्यूटिंग पावर्स नहीं होती उनको बोलते हो टर्मिनल। हम उसको क्या बोलते हैं, एक टर्मिनल, डम्ब टर्मिनल भी बोलते थे। सो टर्मिनल बेस्ड होता था कि अब ये अपने टर्मिनल से एक्सेस कर पाएगा इस मेन फ्रेम को, इस सर्वर को, फिर इसको यूज करना होगा तो ये एक्सेस कर लेगा, इसको यूज करना होगा तो ये। तो यहाँ से आपकी Remote logging का जो प्रोसेस है जो स्टार्ट हुआ था, सबसे ओल्ड प्रोटोकॉल है इसके लिए हम अभी बात करेंगे, that is telnet, terminal emulation. फिर SSH Secure shell भी एक प्रोटोकॉल है, ये हम networking की बात कर रहे हैं, नेटवर्क में जो डिवाइसेस का एक्सेस लेने के लिए यूज होती है। अदरवाइज मैंने जो नॉर्मली आपको बताया in normal world for normal users, आप टीम व्यूअर है, रिमोट डेस्कटॉप है, ऐसे टूल्स आपके पास बहुत सारे आते हैं। रैट बोलते हैं इनको ना, R A T, rat tools, remote access tools. Okay, so this is about remote logging, is a client server program है बेसिकली। तो जो हमारे इधर वाले जो मैंने तीनों बनाए हुए थे, अगर आपको ध्यान हो, वो क्या कहलाएंगे फिर हमारे, these are the clients. Okay, तो यस लाइक that. और जो ये एक मेन डिवाइस है, ये हमारा क्या है, ये सर्वर है। So just look at here कि अभी हम जो Remote logging की प्रोटोकॉल पढ़ रहे हैं वो पहली कौन सी पढ़ रहे हैं, telnet. So bit of history जो मैंने आपको अभी बताया। तो even today's computer can simulate the terminal environment using a terminal emulation software like PuTTY. Let me show you, जैसे हम नेटवर्क पे काम करने वाले लोग होते हैं, सो उनको अगर अपने नेटवर्क डिवाइसेस का एक्सेस लेना होता है, दिख रहा आपको क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, Telnet. तो ये एक टूल होता है, सॉफ्टवेयर होता है छोटा सा, आपके कंप्यूटर में, आपके let's say laptop में पड़ा होता है। इसी के थ्री थ्री थ्रू ही हम राउटर्स को, स्विचेस को और एक्सेस करते हैं। तो यहाँ पे देखो, एक तो प्रोटोकॉल Telnet दिख रही है, फिर तुम्हें यहाँ पे और भी दिख रहा है काफ़ी सारी चीज़ें, जैसे आर लॉगिन लिनक्स के लिए होती है, जैसे यहाँ पे SSH लिखा हुआ है। ऑलराइट, तो वो टूल कौन सा है आपका, पुट्टी। तो मतलब ये ये कहना चाह रहे हैं कि आज भी हम Telnet use करते हैं and there are so many applications. अगर मैं आपको बताऊं जैसे एक एप्लीकेशन का एग्जांपल, सो <clears throat> अगर मैं बोलूं यहाँ पे ना मैंने क्या कर रखा है, दो राउटर ले रखी है, ठीक है। चलो मैं एक बार फटाफट से ये सिनेरियो बना दूं और फिर आपको बताता हूँ कि बीच की जो कॉन्फ़िगरेशंस वगैरह वो मैं अभी नहीं कर रहा हूँ। अगर वो जाननी है Telnet कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं राउटिंग डिवाइसेस में, नेटवर्क डिवाइसेस में, तो सीसीएनए वाली वीडियोस आप देख लेना, मैं उसमें कार्ड में वो प्लेलिस्ट का लिंक लगा दूंगा। बट अभी मेरे को let let me just finish the configuration. Okay, so जैसा कि आप देख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशंस मैंने कर दी हैं। क्या किया है, ये आईपी लिखी है जो इन राउटर के इंटरफेसेस पे वही डाली है, पीसी पे आईपी डाली है और राउटर का आईपी यानी कि गेटवे डाला है ताकि वो बाहर इधर वाली साइड तक जा सके पीसी से कोई पैकेट, ठीक है। तो ये सब कैसे करना है वो हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे जब नेटवर्क लेयर पढ़ेंगे हमारी। अभी तो लेकिन फिलहाल हम Application Layer स्टडी कर रहे हैं, तो जस्ट एक आइडिया दे रहा हूँ आपको कि Telnet बेसिकली मीन्स what. और जो लोग काम कर रहे हैं ऑलरेडी वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए तो ये उनको तो पता है, बट जो कॉलेज गोइंग या स्टूडेंट लोग हैं, maybe they don't know that, theoretically पता होगा, प्रैक्टिकली कैसे होता है। देखो अगर मैं किसका एक्सेस लेना चाह रहा हूँ, मेरे अभी राउटर वन जो लिखा है, ये राउटर वन लिखा है ना, ठीक है। तो चलो मैं नाम दे दूँ उस राउटर को, मान लो मैंने अभी तक कोई नाम नहीं दिया है, ये सारी कॉन्फ़िगरेशन है वो जो हमने कर रखी है। तो इस राउटर का नाम दे दिया मैंने ब्रांच राउटर टू, ओके। तो ये राउटर ब्रांच राउटर वन होगा फॉर एग्जांपल, अगर मैंने नाम नहीं दिया होगा तो दोबारा दे देता हूँ, ब्रांच राउटर वन। तो मैं हूँ फिलहाल अभी कहाँ पे, देखो यहाँ से मैं पीसी पे हूँ, पीसी की सी ड्राइव में, जो ये होता है ना विंडो और सीएमडी में जाते हो आप, ये एक्चुअल पीसी का मेरा क्या है, कमांड प्रॉम्प्ट है, ये मेरे इस टूल का पैकेट ट्रेसर का, जहाँ से मैं आपको ये डेमो दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ Telnet, और अच्छा Telnet से पहले आपको एक मेक श्योर करनी होती है, अगेन हम बात करेंगे वो नेटवर्क लेयर में, कि Telnet जिस डिवाइस का, जो क्लाइंट जिस सर्वर का एक्सेस ले रहा है, जो Telnet ले रहा है, वो दोनों एक दूसरे से पिंग करने चाहिए, रीचेबल होने चाहिए, ऐसा रिप्लाई आना चाहिए, अदरवाइज Telnet नेटवर्क की कोई भी एप्लीकेशन नहीं चलती। तो फिर अगर आप ट्राई करोगे Telnet की कमांड लिखोगे, और ये देखो जी, थे तो तुम C drive of PC, but जैसे ही पासवर्ड मांगा Telnet का आपने डाला, तो आपने फिर एक और प्रोसेस होता है। आप देखो आप कहाँ पे आ गए, राउटर टू पे आ गए, है ना। सो ये क्या है प्रोसेस आपका, Telnet. तो कौन सी प्रोटोकॉल यूज हो रही है, Telnet, टीसीपी के पोर्ट नंबर 23 पे काम करती है। तो इसमें तुम्हारा क्या होता है, देखो कंट्रोल कनेक्शन, डेटा कनेक्शन एक ही साथ बनते हैं, आ, वो हम अभी आगे बात करेंगे। तो लेट्स एफटीपी हमने शायद अभी तक डिस्कस नहीं किया ना, एफटीपी इसके बाद हम वीडियो पढ़ेंगे जो देखेंगे, उसमें हम देखेंगे कि कंट्रोल कनेक्शन, और ये कंट्रोल और डेटा आपको ध्यान होगा, मैं कई बार बात करता हूँ and it should be clear कि दो तरह का आपका you know processes चलते हैं नेटवर्क में। जो डेटा जाता है ना, दो तरह का डाटा जाता है। एक तो होता है कंट्रोल की इंफॉर्मेशन जाती है जिसमें याद है हेडर, और एक जाता है जिसमें एक्चुअल डेटा जाता है, जो डीयू होती है ना हमारा छोटा पार्ट ऑफ बिग डेटा। तो ये हेडर लगते हैं तुम्हारे और ये डीयू, तो ये दोनों ही जाते हैं। तो Telnet एक ऐसी प्रोटोकॉल है जिसमें जब आप टाइप करते हो यहाँ पे, मान लो अब ये पीसी पे टाइप करोगे ना आप कोई भी कमांड, तो उसके लिए ऐसा नहीं है कि आपको एक स्ट्रीम बनानी पड़ेगी कंट्रोल और एक स्ट्रीम बनानी पड़ेगी डेटा। मतलब क्या हुआ, अगर मैंने लिखा, मान लो मेरे को क्या लिखना था यहाँ पे, कोई कमांड लिखनी थी फॉर एग्जांपल, और वो कमांड थी let me click inside configure, है ना, और मेरे से कुछ गलत होगी तो मेरे को बैक स्पेस दबाना पड़ेगा। तो बैक स्पेस दबाने के लिए फिर वो बैक स्पेस क्या है, आपका एक्चुअल डेटा नहीं है ना, वो कंट्रोल है। आप बताना चाह रहे हो कि we are trying to do some modification in the data, तो वो हो या फिर आपका एक्चुअल अब ये कमांड हो इस तरह की, सब एक ही कनेक्शन पे जाते हैं। FTP on the other hand जब हम बात करेंगे तो वो क्या करते हैं, कंट्रोल डेटा जो है आपका उसके लिए अलग से कनेक्शन बनता है, उस पे जाता है कंट्रोल वाला डेटा, और जो एक्चुअल डेटा होता है तुम्हारा वो आपका अलग कनेक्शन पे जाता है। सो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है Telnet और एफटीपी के बारे में, बाकी हम आगे बात करेंगे।
तो I hope that makes sense. और विंडोज की अगर मैं आपको बताऊं कि भाई नॉर्मल अगर पीसी टू पीसी वो पैकेट ट्रेसर में I guess नहीं चलता है। रियल में कैसे कर सकते हो तुम अपने पीसी से दूसरे पीसी का Telnet लेना हो तो यहाँ पे Telnet जाओगे और दूसरे पीसी का आईपी डालोगे, let's say I don't know 192.168.0.1 जो भी उसका डिवाइस। लेकिन विंडोज में क्या कहता है, बाय डिफॉल्ट ये कमांड बंद होती है फॉर सिक्योरिटी रीजन। तो उसके लिए आपको क्या करना होता है, ऐड और रिमूव, not add और remove, Windows feature I guess, Windows features, हाँ, टर्न विंडोज फीचर्स ऑन और ऑफ। तो आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा और यहाँ पे अगर आप देखोगे you will find an option to check telnet client. तो अभी बाय डिफॉल्ट विंडोज में ये Telnet क्लाइंट बंद होता है, इसलिए वो कमांड चलती नहीं। आप इसको यहाँ से चेक करोगे, ओके करोगे और सिस्टम रिस्टार्ट करोगे तो जो, जो ये पीसी है अब ये Telnet ले सकेगा, but I am not enabling it my you know in my PC. चलिए, तो um, उसके बाद अगर हम यहाँ पे थ्योरेटिकल, तो ये सारी चीजें आप देख लेना, it will make sense now. ये वर्किंग की बात है, Telnet की वर्किंग कैसे है, थोड़ा सा जो वैसे नॉर्मल नेटवर्क इंजीनियर्स या फिर जो प्रोफेशनल लोग भी हैं आईटी वाले, नेटवर्किंग वाले, मे बी उनको पता है Telnet कैसे काम करता है, प्रैक्टिकली वो करते हैं, तो शायद बैकग्राउंड की थियरी उनको ना पता हो। So this is for them. यहाँ पे क्या होता है Telnet के अंदर कि ये Telnet क्लाइंट सर्वर तो चलता ही है, हमने बोला कि लेट्स से ये जो डिवाइस है ये आपका सर्वर होगा, या फिर मैं अभी अपने केस में क्या मान के चल रहा हूँ इसको एक राउटर, ठीक है। अभी मैंने ये क्या मान लिया, राउटर, ताकि हमने जो एग्जांपल देख लिया ना उसके साथ सिंक करना आसान हो जाए। ये मैंने मेरा मान लिया क्या, पीसी जो क्लाइंट का काम कर रहा है, और राउटर मेरा किसका काम करेगा, तुम्हारा सर्वर का, ठीक है। और पीसी क्लाइंट कैसे बनेगा, जब तुम इसके ऊपर वो सॉफ्टवेयर डालोगे पुट्टी। तो बेसिकली क्या होता है, तुम किसी भी ब्राउजर में जाओगे और गूगल पे लिखोगे पुट्टी डाउनलोड, तो पहला ही लिंक आएगा, उस पर पुट्टी डाउनलोड कर लो 64 बिट, वो इंस्टॉल हो जाएगा, तो वो वैसा ही दिखेगा जैसे मैंने आपको अभी दिखाया, ठीक है। चलो anyway, so the point is कि फिर पुट्टी इंस्टॉल करने के बाद जैसे आप पुट्टी लिखोगे वो आ जाएगा जैसे मैंने अभी लिखा था, और आप अपना जब Telnet लोगे वहां से, या फिर डिवाइस का मैंने बता दिया पीसी पे गए आप, है ना, और नॉर्मल विंडोज से आप किसी और दूसरे डिवाइस का Telnet लेते हो तो विंडोज में जाके Telnet लिख दो आप, है ना। तो दो तीन तरीके होते हैं। सो, उसके बाद क्या होगा, यहाँ से जो हम लिखते हैं, देखो ये चीज समझने वाली है, जो प्रेजेंटेशन लेयर ऑफ आपकी ओएसआई मॉडल बोलती है कि भाई इसमें जो आप लिखते हो, जैसे मैंने अभी कमांड लिखी थी ना वो, कि पहले तो राउटर पे जाके होस्ट नेम की कमांड चलाई थी, फिर एक इनेबल की, फिर ध्यान होगा आपको कॉन्फ़िगर लिखा था मैंने, ऐसा कुछ। ये कमांड अल्टीमेटली राउटर तक जानी थी, लेकिन अब जो ये कमांड जाएंगी, पहले तो कहाँ गई तुम्हारे टर्मिनल ड्राइवर पे, कौन सा था ये, पुट्टी, पुट्टी से एक्सेस कर रहे थे ना हम। फिर ये जाएंगे ऑपरेटिंग सिस्टम पे, जो मान लो मेरा विंडोज 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम था, ठीक। तो उसमें क्या चल रही होगी तुम्हारे Telnet क्लाइंट का ऑप्शन। जैसे तुम पुट्टी इंस्टॉल कर रहे हो, पुट्टी मतलब वो क्या है तुम्हारा Telnet क्लाइंट, किस पे इंस्टॉल्ड है, विंडो 11 पे, ठीक है। तो उसके अंदर ना टर्मिनल के ड्राइवर होते हैं, तो वो पुट्टी इसीलिए इंस्टॉल की जाती है ताकि तुम्हारे जो टर्मिनल के लिए इनेबल कर सके तुम्हारे कंप्यूटर को ये पुट्टी। तो अर्लियर तो हमारे होते ही टर्मिनल थे, बट अभी तो हमारे फुल फ्लैज्ड पीसी है ना ये, तो उनको टर्मिनल बनाने के लिए वो एप्लीकेशन डालनी पड़ती है, राइट। चलो फिर क्या होगा, इसके बाद जब ये डेटा आया तो इसने फिर किसको हैंड ओवर कर दिया, तुम्हारे विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम को। याद है वो टीसीपी आईपी स्टैक हमने पढ़ा जिसमें हम आईपी डालते हैं, जैसे क्या आईपी था हमारा 192.168.10.2, फिर इसका सबनेट मास्क डलता है। ये खैर अभी अब अगर आपको नहीं पता है so just wait till we will discuss the network part, वहां पे हम देखेंगे फिर ये आईपी क्या है, सबनेट मास्क क्या है, गेटवे क्या है, और ये सारी बातें। जैसे मैंने डीएनएस वाले भी बताया था पीछे कि डीएनएस का भी कुछ पार्ट है, हम वहां पे डिस्कस करेंगे। चलो इसने ऑपरेटिंग सिस्टम को हैंड ओवर कर दिया पुट्टी ने, तो वो जो आपने कमांड लिखी थी यहाँ तक आ गई थी इनेबल कॉन्फ़िगर। फिर वो यहाँ पे देखो उसके साथ तुम्हारे पोर्ट नंबर लगेंगे, तो टीसीपी के किस पोर्ट नंबर पे चलता है Telnet, नंबर 23 पे, ठीक है। और आईपी कौन सी है जो तुम्हारे इस कंप्यूटर की आईपी होगी, ये आईपी उठा लेगा 192.68.10.2, ठीक है। फिर डेटा लिंक लेयर पे आएगा, इसका मैक एड्रेस उठा लेगा जो भी होगा। फिर फिजिकल पे आएगा, आपको 1010 की फॉर्म में ये भेज देगा। अब जो ये पुट्टी ने क्या किया होगा ना, इसको कन्वर्ट कर दिया होगा इस एक्चुअल इस डेटा को। अब नेटवर्क थोड़े ना समझता इस डेटा को, इंटरनेट, उस पर ये जाता है कन्वर्ट हो गए, जो इसके कैरेक्टर सेट थे वो होते हैं NVT, network virtual terminal. बस अब एक तरह से ये समझ लो कि ये ऐसे न्यूट्रल सेट हैं जो ये इधर आएंगे अगर ना, तो वो अपने हिसाब से उस लैंग्वेज में कन्वर्ट कर लेगा जो वो समझता है, राइट। तो उसको हम बोलते हैं। फिर जैसे ही आएगा तो वो रिसीवर या सर्वर के आपका किस पे आएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम पे या टीसीपी आईपी स्टैक पे। और फिर तुम्हारी जो सर्वर की एप्लीकेशन होगी Telnet वाली, जो इनेबल्ड होती है सर्वर के अंदर, है ना, जब कभी आप सर्वर वगैरह पढ़ोगे तो then you will know that, वो उसका फीचर होता है। जब आपने किसी सर्वर पे सर्वर का ऑपरेटिंग सिस्टम डाला तो जैसे मेरे क्लाइंट में Telnet क्लाइंट आ जाता है, ऐसे ही सर्वर के अंदर Telnet सर्वर आ जाता है। हाँ, वो विंडोज में जैसे अभी इनेबल्ड नहीं था तो आपको करना पड़ता है, ठीक है। तो फिर ये कहाँ गया तुम्हारा सूडो टर्मिनल ड्राइवर पे। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमें पता है भाई ये जो कैरेक्टर सेट थे वो तो ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए है ही नहीं, वो किसके लिए है, तुम्हारी एप्लीकेशंस के लिए जो तुम एक्सेस करना चाह रहे हो। तो इनको अब वो कन्वर्ट करे ताकि समझ पाए, उसके लिए हमें एक टर्मिनल ड्राइवर की यहाँ पे जरूरत होती है। तो ये आपको कुछ नहीं करना, वो उसका पार्ट होते हैं सिस्टम का। एंड फिर इतना होने के बाद फिर क्या हो जाएगा, ये उसको एक्सेस दे देगा अपनी स्क्रीन का। लो जी, यहाँ से आप सिंपल अगर शब्दों में बोल लूं मैं, इतना होने के बाद इस पीसी की स्क्रीन पे किसकी स्क्रीन आ जाएगी तुम्हारी, अगर वो सर्वर था, अगर मेरे केस में कौन है राउटर, तो आपको ध्यान होगा ऐसा लिखा आ गया था बी आर टू, राइट। तो I hope that makes sense. अगर आ, फिर भी you need clarity, उसके लिए मैंने फिर आपको ये थ्योरेटिकल पोर्शन यहाँ पे दिया हुआ है। Just study it and it is the same thing that I have explained.
वाया सिंगल टीसीपी कनेक्शन, जैसे मैंने बता दिया आपको। जो क्लाइंट था वो तो वही जैसे हम पहले ही बात कर चुके हैं कि एक रैंडम पोर्ट नंबर ही उठाएगा 1024 से लेके आपका जो कितना उनचास एक सौ इक्यावन है या चौसठ पाँच सौ ग्यारह है। तो जस्ट रिमेंबर कि zero two one zero two three port को छोड़ के कोई भी एक पोर्ट आपका क्लाइंट उठा लेता है, और सर्वर की साइड से कौन सा पोर्ट ऑन होता है, Telnet का वेल नोन पोर्ट नंबर 23। ओके, ये मैंने आज जैसे आपको एग्जांपल देके बताया था, तो सब एक ही डेटा स्ट्रीम में जाता है। तीन मोड होते हैं तुम्हारे पास Telnet के, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है अगर आप एग्जाम और इंटरव्यू के पॉइंट से बात करो। डिफॉल्ट मोड होता है, कैरेक्टर मोड होता है, लाइन मोड होता है। डिफॉल्ट मोड में क्या होगा, तुम जैसे तुमने एक ई लिखा, एफ लिखा है ना, जैसे मैंने कॉन्फ़िगर लिखा था तो सी ओ एन ऐसे एक एक करके ना, सी पहले जा रहा है तुम्हारे राउटर के पास, उस वो प्रोसेस होगा, फिर ओ जा रहा है राउटर के पास, वो प्रोसेस होगा, ऐसे डिलेड होता है ये। अगर आप देखोगे ना इसमें टाइम बहुत ज्यादा लगता है, गैप लेटेंसी ज्यादा होती है। So it's not used, but by default अगर आपका नेगोशिएशन नहीं होती क्लाइंट और सर्वर के बीच में तो यही मोड होता है। बट इसकी परफॉर्मेंस को अगर आपको बढ़ाना है तो you can use the character mode. तो कैरेक्टर में क्या होता है, तुम अगर देखोगे कि पूरा कैरेक्टर टाइप हो गया जाता है। जैसे तुमने कॉन्फ़िगर लिखा C O N F I G U R E, तो वो पूरा कैरेक्टर प्रोसेस होगा। सो, बेहतर है आपके डिफॉल्ट मोड से। फिर इससे ही बेहतर कौन सा आया तुम्हारा लाइन मोड, कि पूरी की पूरी लाइन प्रोसेस होगी। ऑलराइट, तो it makes telnet a good protocol for remote access. So alright, I guess we covered uh, all the necessary details about Telnet in this video. तो अगली वीडियो में हम बात कर लेंगे जो फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है हमारी एफटीपी, उसके बारे में। So I hope this video has been informative for you guys. Please do let me know in the comment section. So I will see you guys in the next video. Bye bye, take care.